नमस्ते दोस्तों, प्रस्तुत है मुंशी प्रेमचंद जी के द्वारा लिखी हुई कहानी, कामना तरु। राजा इंद्रनाथ का देहांत हो जाने के बाद कुंवर राजनाथ को शत्रुओं ने चारों ओर से ऐसा दबाया कि उन्हें अपने प्राण लेकर एक पुराने सेवक की शरण में जाना पड़ा, जो एक छोटे से गाँव का जागीरदार था। कुंवर स्वभाव से ही शांतिप्रिय, रसिक, हंस खेलकर समय काटने वाले युवक थे। रण क्षेत्र की अपेक्षा कवित्व के क्षेत्र में अपना चमत्कार दिखाना उन्हें अधिक प्रिय था। रसिक जनों के साथ किसी वृक्ष के नीचे बैठे हुए काव्य चर्चा करने में उन्हें जो आनंद मिलता था, वह शिकार या राज दरबार में नहीं मिलता। इन पर्वतमालाओं से घिरे हुए गाँव में आकर उन्हें जिस शांति और आनंद का अनुभव हुआ, उसके बदले में वह ऐसे ऐसे कई राज्य त्याग कर सकते थे। यह पर्वतमालाओं की मनोहर छटा, यह नेत्ररंजक हरियाली, यह जल प्रवाह की मधुर वीणा, यह पक्षियों की मीठी बोलियाँ, यह मृग शावकों की छलांगें, यह बछड़ों की कुलेलें, यह ग्राम निवासियों की बालोचित सरलता, यह रमणियों की संकोच में चपलता, ये सभी बातें उनके लिए नई थीं। पर इन सबों से बढ़कर जो वस्तु उनको आकर्षित करती थी, वो थी जागीरदार की युवती कन्या चंदा। चंदा घर का सारा कामकाज आप ही करती थी। उसको माता की गोद में खेलना नसीब ही न हुआ था। पिता की सेवा में रत रहती थी। उसका विवाह इसी साल होने वाला था कि इसी बीच में कुंवर जी ने आकर उसके जीवन में नवीन भावनाओं और आशाओं को अंकुरित कर दिया। उसने अपने पति का जो चित्र मन में खींच रखा था, वही मानो रूप धारण करके उसके सम्मुख आ गया। कुंवर के आदर्श रमणी भी चंदा के रूप में अवतरित हो गई। लेकिन कुंवर समझते थे कि मेरे ऐसे भाग्य कहाँ। चंदा भी समझती थी कि कहाँ यह और कहाँ मैं। दोपहर का समय था, जेठ का महीना। खपरैल के घर भट्टी की भांति तपने लगा था। खस की टट्टियों और तहखानों में रहने वाले राजकुमार का चित्त गर्मी से इतना बेचैन हुआ कि वो बाहर निकल आए और सामने के बाग में जाकर एक घने वृक्ष की छांव में बैठ गए। सहसा उन्होंने देखा कि चंदा नदी से जल का गागर लिए हुए चली आ रही है। नीचे जलती हुई रेत थी, ऊपर जलता हुआ सूर्य। लू से देह झुलस जाती थी। कदाचित इस समय प्यास से तड़पते हुए आदमी की भी नदी तक जाने की हिम्मत न पड़ती। चंदा क्यों पानी लेने गई थी? घर में पानी भरा हुआ है, फिर इस समय वह पानी लेने क्यों निकली? कुंवर दौड़कर उसके पास पहुँचे और उसके हाथ से गागर छीन लेने की चेष्टा करते हुए बोले, मुझे दे दो, भागकर छां में चली जाओ, इस समय पानी का क्या काम था? चंदा ने गागर न छोड़ी, सिर से खिसकता हुआ आंचल संभाल कर बोली, तुम इस समय कैसे आ गए? शायद मारे गर्मी के अंदर रह न सके। कुंवर, गागर मुझे दे दो, नहीं तो मैं छीन लूँगा।
चंदा ने मुस्कुराकर कहा, राजकुमारों को गागर लेकर चलना शोभा देता है? कुंवर ने गागर का मुंह पकड़कर कहा, इस अपराध का दंड बहुत सह चुका हूं चंदा, अब तो अपने आप को राजकुमार कहने में भी लज्जा आती है। चंदा, देखो धूप में खुद भी हैरान होते हो और मुझे भी हैरान करते हो। गागर छोड़ दो, सच कहती हूँ, पूजा का जल है। कुंवर, क्या मेरे ले जाने से पूजा का जल अपवित्र हो जाएगा? चंदा, अच्छा भाई, नहीं मानते तो तुम ही ले चलो, हाँ नहीं तो। कुंवर गागर लेकर आगे आगे चले, चंदा पीछे पीछे होली। बगीचे में पहुंचे तो चंदा एक छोटे से पौधे के पास रुक कर बोली, इसी देवता की पूजा करनी है, गागर रख दो। कुंवर ने आश्चर्य से पूछा, यहाँ कौन देवता है चंदा? मुझे तो कोई नजर नहीं आता। चंदा ने पौधों को सींचते हुए कहा, यही तो मेरा देवता है। पानी पीकर पौधों की मुरझाई हुई पत्तियां हरी हो गईं, मानो उनकी आंखें खुल गई हों। कुंवर ने पूछा, यह पौधा क्या तुमने लगाया है चंदा? चंदा ने पौधों को एक सीधी लकड़ी से बांधते हुए कहा, हाँ, उसी दिन तो जब तुम यहाँ आए थे। यहाँ पहले मेरी गुड़ियों का घरौंदा था। मैंने गुड़ियों पर छाह करने के लिए एक अमोला लगा दिया था। फिर मुझे इसकी याद ही नहीं रही, घर के काम धंधों में भूल ही गई। जिस दिन तुम यहाँ आए, मुझे न जाने क्यों इस पौधे की याद आ गई। मैंने जाकर देखा तो वो सूख गया था। मैंने तुरंत पानी लाकर इसे सींचा। देखो अब कुछ कुछ ताज़ा होने लगा है ना। अब इसे रोज सींचती हूँ। देखो कितना हरा भरा हो गया है। यह कहते कहते उसने सिर उठाकर कुंवर की ओर ताकते हुए कहा, और सब काम भूल जाऊं पर इस पौधे को पानी देना नहीं भूलती। तुम ही इसके प्राणदाता हो, तुम्ही ने आकर इसे जिला दिया, नहीं तो बेचारा सूख गया होता। ये तुम्हारे शुभागमन का चिन्ह है। जरा इसे देखो तो, मालूम होता है हंस रहा है। मुझे तो जान पड़ता है कि यह मुझसे बोलता भी है। सच कहती हूँ, कभी यह रोता है, कभी हंसता है, कभी रूठता है। आज तुम्हारा लाया हुआ पानी पीकर यह फूला नहीं समाता। एक एक पत्ता तुम्हें धन्यवाद दे रहा है। कुंवर को ऐसा जान पड़ा मानो वह पौधा कोई नन्हा सा क्रीड़ाशील बालक है, जैसे चुंबन से प्रसन्न होकर बालक गोद में चढ़ने के लिए दोनों हाथ फैला देता है, उसी भांति यह पौधा भी हाथ फैलाए जान पड़ता था। उसके एक एक अणु में चंदा का प्रेम झलक रहा था। चंदा के घर में खेती के सभी औजार थे। कुंवर एक फावड़ा उठा लाए और पौधों का एक थाला बनाकर चारों ओर ऊंची मेड़ उठा दी। फिर खुरपी लेकर अंदर की मिट्टी को गोड़ दिया। पौधा और भी लहलहा उठा। चंदा बोली, कुछ सुनते हो क्या कह रहा है? कुंवर ने मुस्कुराकर कहा, हाँ, कहता है अम्मा की गोद में बैठूंगा। चंदा, नहीं, कह रहा है इतना प्रेम करके फिर भूल न जाना।
मगर कुंवर को अभी राजपुत्र होने का दंड भोगना बाकी था। शत्रु को न जाने कैसे उनकी टोह मिल गई। इधर तो हितचिंतकों के आग्रह से विवश होकर बूढ़ा कुबेर सिंह चंदा और कुंवर के विवाह की तैयारियाँ कर रहा था। उधर शत्रुओं का एक दल सिर पर आ पहुँचा। कुंवर ने उस पौधों के आसपास फूल पत्तों को लगाकर एक फुलवारी सी बना दी थी। पौधों को सींचना अब उनका काम था। प्रातःकाल वह कंधों पर कावर रखे नदी से पानी ला रहे थे कि दस बारह आदमियों ने उन्हें आकर रास्ते में घेर लिया। कुबेर सिंह तलवार लेकर दौड़ा, लेकिन शत्रुओं ने उसे मार गिराया। अकेला अस्त्रहीन कुंवर क्या करता? कंधों पर कावर रखे हुए बोला, अब क्यों मेरे पीछे पड़े हो भाई? मैंने तो सब कुछ छोड़ दिया है। सरदार बोला, हमें आपको पकड़कर ले जाने का हुक्म है। तुम्हारा स्वामी मुझे इस दशा में भी नहीं देख सकता। खैर, अगर धर्म समझो तो कुबेर सिंह के तलवार मुझे दे दो, अपनी स्वाधीनता के लिए लड़कर तो प्राण दूँ। इसका उत्तर यही मिला कि सिपाहियों ने कुंवर को पकड़कर मुस्कें कस दी। उन्हें एक घोड़े पर बिठाकर घोड़ों को भगा दिया। कांवर वहीं पड़ी रह गई। उसी समय चंदा घर से निकली। देखा कांवर पड़ी हुई है और कुंवर को लोग घोड़े पर बिठाए ले जा रहे हैं। चोट खाए हुए पक्षी की भांति वह कई कदम दौड़ी, फिर गिर पड़ी। उसकी आँखों के आगे अंधेरा छा गया। सहसा उसकी दृष्टि पिता की लाश पर पड़ी। वह घबरा कर उठी और लाश के पास जा पहुँची। कुबेर अभी मरा न था, प्राण आँखों में अटके हुए थे। चंदा को देखते ही क्षीण स्वर में वह बोला, बेटी, कुंवर। इसके आगे वह कुछ न कह सका, प्राण निकल गए। पर इस शब्द कुंवर ने उसका आशय प्रकट कर दिया। बीस वर्ष बीत गए, कुंवर कैद से न छूट सके। यह एक पहाड़ी किला था, जहाँ तक निगाह जाती थी पहाड़ियाँ ही नज़र आती थी। किले में उन्हें कोई कष्ट न था। नौकर, चाकर, भोजन, वस्त्र, सैर, शिकारी किसी भी बात की कमी न थी। पर उस वियोग अग्नि को कौन शांत करता जो नित्य कुंवर के हृदय में जला करती थी। जीवन में अब उनके लिए कोई आशा न थी, कोई प्रकाश न था। अगर कोई इच्छा थी तो यही कि एक बार उस प्रेम तीर्थ की यात्रा कर लें, जहाँ उन्हें वह सब कुछ मिला जो एक मनुष्य को मिल सकता है। हाँ, उनके मन में यही एकमात्र अभिलाषा थी कि उन पवित्र स्मृतियों से रंजित भूमि के दर्शन करके जीवन का उसी नदी के तट पर अंत कर दे। वही नदी का किनारा, वही वृक्षों का कुंज, वही चंदा का छोटा सा सुंदर घर उसकी आँखों में फिरा करता। और वह पौधा जिसे उन दोनों ने मिलकर सींचा था, उसमें तो मानो उसके प्राण ही बसते थे। क्या वह दिन भी आएगा जब वह उस पौधे को हरी हरी पत्तियों से लदा हुआ देखेगा?
कौन जाने वह अब है भी या सूख गया। कौन अब उसको सींचता होगा? चंदा इतने दिनों अविवाहित थोड़ी ही बैठी होगी, ऐसा संभव भी तो नहीं। उसे अब मेरी सुध भी न होगी। हाँ, शायद कभी अपने घर की याद खींच लाती हो तो पौधे को देखकर उसे मेरी याद आ जाती होगी। मुझ जैसे अभागे के लिए इससे अधिक वह कर ही क्या सकती है। उस भूमि को एक बार देखने के लिए वह अपना जीवन तक दे सकता था, पर यह अभिलाषा पूरी ही न होती थी। आह, एक युग बीत गया। शोक और नैराश्य ने उठती हुई जवानी को कुचल दिया। न आंखों में ज्योति रही, न पैरों में शक्ति। जीवन क्या था? एक दुखदाई स्वप्न था। उस सघन अंधकार में उसे कुछ न सूझता था। बस जीवन का आधार एक अभिलाषा थी, एक सुखद स्वप्न जो जीवन में न जाने कब उसने देखा था। एक बार फिर वह वही स्वप्न देखना चाहता था। फिर उसकी अभिलाषाओं का अंत हो जाएगा, उसे कोई इच्छा न रहेगी। सारा अनंत भविष्य, सारी अनंत चिंताएं इसी एक स्वप्न में लीन हो जाना चाहती थी। उसके रक्षकों को अब उसकी ओर से कोई शंका न थी। उन्हें उस पर दया आती थी। रात को पहरे पर केवल कोई एक आदमी रह जाता था और लोग मीठी नींद सोते थे। कुंवर भाग जा सकता है इसकी कोई संभावना, कोई शंका न थी। यहाँ तक कि एक दिन एक सिपाही भी निशंक होकर बंदूक लिए लेट रहा। निद्रा किसी हिंसक पशु की भांति ताक लगाए बैठी थी। लेटते ही टूट पड़ी। कुंवर ने सिपाही की नाक की आवाज सुनी। उनका हृदय बड़े वेग से उछलने लगा। यह अवसर आज कितने दिनों बाद मिला था। वह उठे, मगर पांव थर थर कांप रहे थे। बारामदे के नीचे उतरने का साहस न हो सका। कहीं इसकी नींद खुल गई तो? हिंसा उनकी सहायता कर सकती थी। सिपाही के बगल में उसकी तलवार पड़ी थी, पर प्रेम का हिंसा से बैर है। कुंवर ने सिपाही को जगा दिया। वह चौंक कर उठ बैठा। रहा सहा संशय भी उसके दिल से निकल गया। दूसरी बार जो सोया तो खर्राटे लेने लगा। प्रातःकाल जब उसकी निद्रा टूटी तो उसने लपक कर कुंवर के कमरे में झांका। कुंवर का पता न था। कुंवर इस समय हवा के घोड़े पर सवार कल्पना की द्रुत गति से भागा जा रहा था उस स्थान को जहां उसने सुख स्वप्न देखा था। किले के चारों ओर तलाशी हुई। नायक ने सवार दौड़ाए, पर कहीं पता न चला। पहाड़ी रास्तों का काटना कठिन, उस पर अज्ञातवास की कैद, मृत्यु के दूत पीछे लगे हुए जिनसे बचना मुश्किल। कुंवर को कामना तीर्थ में महीनों लग गए। जब यात्रा पूरी हुई तो कुंवर में एक कामना के सिवाय और कुछ शेष न था। दिन भर की कठिन यात्रा के बाद जब वह उस स्थान पर पहुंचे तो संध्या हो गई थी। वहां बस्ती का नाम भी न था। दो चार टूटे फूटे झोपड़े उस बस्ती के चिन्ह स्वरूप शेष रह गए थे। वह झोपड़ा जिसमें कभी प्रेम का प्रकाश था, जिसके नीचे उन्होंने जीवन के सुखमय दिन काटे थे, जो उनकी कामनाओं का आगार और उपासना का मंदिर था, अब उनकी अभिलाषाओं की भांति भग्न हो गया था।
झोपड़ी की भग्नावस्था मूक भाषा में अपनी करुण कथा सुना रही थी। कुंवर उसे देखते ही चंदा चंदा पुकारते हुए दौड़े। उन्होंने उस रज को माथे पर मला, मानो किसी देवता की विभूति हो, और उसकी टूटी हुई दीवारों से चिमट कर बड़ी देर तक रोते रहे। हाय रे अभिलाषा, वह रोने ही के लिए इतनी दूर से आए थे। रोने की अभिलाषा इतने दिनों से उन्हें विकल कर रही थी, पर इस रुदन में कितना स्वर्गीय आनंद था। क्या समस्त संसार का सुख इन आंसुओं की तुलना कर सकता था? तब वह झोपड़े से निकले। सामने मैदान में एक वृक्ष हरे हरे नवीन पल्लवों को गोद में लिए हुए मानो उनका स्वागत करने के लिए खड़ा था। यह वह पौधा था जिसे आज से बीस वर्ष पहले दोनों ने आरोपित किया था। कुंवर उन्मत्त की भांति दौड़े और जाकर उस वृक्ष से लिपट गए। मानो कोई पिता अपने मातृहीन पुत्र को छाती से लगाए हुए हो। यह उसी प्रेम की निशानी है, उसी अक्षय प्रेम की जो इतने दिनों के बाद आज इतना विशाल हो गया है। कुंवर का हृदय ऐसा हो उठा मानो इस वृक्ष को अपने अंदर रख लेगा, जिसमें उसे कोई हवा का झोंका भी न लग सके। उसके एक एक पल्लव पर चंदा की स्मृति बैठी हुई थी। पक्षियों का इतना रम्य संगीत क्या कभी उन्होंने सुना था? उनके हाथों में दम न था। सारी देह भूख, प्यास और थकान से शिथिल हो रही थी। पर वह उस वृक्ष पर चढ़ गए और इतनी फुर्ती से चढ़े कि बंदर भी न चढ़ता। सबसे ऊँची फुनगी पर बैठकर उन्होंने चारों ओर गर्वपूर्ण दृष्टि डाली। यही उनकी कामनाओं का स्वर्ग था। सारा दृश्य चंदामय हो रहा था। दूर की नीली पर्वत श्रेणियों पर चंदा बैठी गा रही थी। आकाश में तैरने वाली लालिमामयी नौकाओं पर चंदा ही उड़ी जाती थी। सूर्य की श्वेत पीत प्रकाश की रेखाओं पर चंदा ही बैठी हंस रही थी। कुंवर के मन में आया कि पंछी होता तो इन्हीं डालियों पर बैठा हुआ जीवन के दिन पूरे करता। जब अंधेरा हो गया तो कुंवर नीचे उतरे और उसी वृक्ष के नीचे थोड़ी सी भूमि झाड़कर पत्तियों की शैया बनाई और लेट गए। यही उनके जीवन का स्वर्ग स्वप्न था। आह, वही वैराग्य। अब इस वृक्ष की शरण छोड़कर कहीं न जाएँगे। दिल्ली के तख्त के लिए भी वह इस आश्रय को न छोड़ेंगे। उसी स्निग्ध अमल चांदनी में सहसा एक पक्षी आकर उस वृक्ष पर बैठा और दर्द में डूबे हुए स्वरों में गाने लगा। ऐसा जान पड़ा मानो वह वृक्ष सिर धुन रहा हो। वह नीरव रात्रि उस वेदनामय संगीत से हिल उठी। कुंवर का हृदय इस तरह ऐंठने लगा मानो वह फट जाएगा। स्वर में करुणा और वियोग के तीर से भरे हुए थे। आह पक्षी, तेरा भी जोड़ा अवश्य बिछुड़ गया है, नहीं तो तेरे राग में इतनी व्यथा, इतना विषाद, इतना रुदन कहाँ से आता? कुंवर के हृदय के टुकड़े हुए जाते थे। एक एक स्वर तीर की भांति दिल को छेदे डालता था। वह बैठे न रह सके। उठकर आत्मविस्मृति की दशा में दौड़ते हुए झोपड़े में गए। वहाँ से फिर वृक्ष के नीचे आए। उस पक्षी को कैसे पाएँ? कहीं दिखाई नहीं देता।
पक्षी का गाना बंद हुआ तो कुंवर को नींद आ गई। उन्हें स्वप्न में ऐसा जान पड़ा कि वही पक्षी उनके समीप आ गया है। कुंवर ने ध्यान से देखा तो वह पक्षी न था, चंदा थी। हाँ, प्रत्यक्ष चंदा। कुंवर ने पूछा, चंदा, यह पक्षी यहाँ कहाँ? चंदा ने कहा, मैं ही तो वह पक्षी हूँ। कुंवर, तुम पक्षी हो? क्या तुम ही गा रही थी? चंदा, हाँ प्रियतम, मैं ही गा रही थी। इसी तरह रोते रोते एक युग बीत गया। कुंवर, तुम्हारा घोंसला कहाँ है? चंदा, उसी झोपड़े में जहाँ तुम्हारी खाट थी, उसी खाट की बान से मैंने अपना घोंसला बनाया है। कुंवर, और तुम्हारा जोड़ा कहाँ है? चंदा, मैं अकेली हूँ। चंदा को अपने प्रियतम के स्मरण करने में, उसके लिए रोने में जो सुख है, वो जोड़े में नहीं। मैं इसी तरह अकेली रहूँगी और अकेली मरूँगी। कुंवर, मैं क्या पक्षी नहीं हो सकता? चंदा चली गई, कुंवर की नींद खुल गई। उषा की लालिमा आकाश पर छाई हुई थी और वह चिड़िया कुंवर की शैया के समीप आकर एक डाल पर बैठी चहक रही थी। अब उस संगीत में करुणा न थी, विलाप न था, उसमें आनंद था, चापल्य था, सारल्य था। वह वियोग का करुण क्रंदन नहीं, मिलन का मधुर संगीत था। कुंवर सोचने लगे, इस स्वप्न का क्या रहस्य है? कुंवर शैया से उठते ही एक झाड़ू बनाए और झोपड़े को साफ करने लगे। उनके जीते जी इसकी यह भग्न दशा नहीं रह सकती। वह उसकी दीवारें उठाएँगे, इस पर छप्पर डालेंगे, इसे लीपेंगे। इसमें उनकी चंदा की स्मृति वास करती है। झोपड़े के एक कोने में वह कांवर रखी हुई थी, जिस पर पानी ला लाकर वह इस वृक्ष को सींचते थे। उन्होंने वह कांवर उठा ली और पानी लेने को चले। दो दिन से कुछ भोजन न किया था। रात को भूख लगी हुई थी, पर इस समय भोजन की बिल्कुल इच्छा न थी। देह में एक अद्भुत स्फूर्ति का अनुभव होता था। उन्होंने नदी से पानी ला लाकर मिट्टी भिगोना शुरू किया। दौड़ कर जाते और दौड़ कर आते। उनमें इतनी शक्ति कभी न थी। एक ही दिन में इतनी दीवार उठ गई जितने चार मजदूर भी न उठा सकते थे। और कितनी सीधी चिकनी दीवार थी कि कारीगर भी देखकर लज्जित हो जाता। प्रेम की शक्ति अपार है। संध्या हो गई थी, चिड़ियों ने बसेरा लिया, वृक्षों ने भी आँखें बंद की, मगर कुंवर को आराम कहाँ। तारों के मलिन प्रकाश में मिट्टी के रद्दे रखे जा रहे थे। हाय रे कामना, क्या तू इस बेचारे के प्राण लेकर ही छोड़ेगी?
वृक्ष पर पक्षी का मधुर स्वर सुनाई दिया। कुंवर के हाथ से घड़ा छूट पड़ा। हाथ और पैरों में मिट्टी लपेटकर वह वृक्ष के नीचे जाकर बैठ गए। उस स्वर में कितना लालित्य था, कितना उत्साह, कितनी ज्योति। मानव संगीत इसके सामने बेसुरा आलाप था। उसमें यह जागृति, यह अमृत, यह जीवन कहाँ? संगीत के आनंद में विस्मृति है, पर वह विस्मृति कितनी स्मृति में होती है। अतीत को जीवन और प्रकाश से रंजित करके प्रत्यक्ष कर देने की शक्ति संगीत के सिवाय और कहाँ है? कुंवर के हृदय नेत्रों के सामने वह दृश्य खड़ा हुआ था, जब चंदा इसी पौधे को नदी से जल ला ला कर सींचती थी। हाय, क्या वे दिन फिर से आ सकते हैं? सहसा एक बटोही आकर खड़ा हो गया और कुंवर को देखकर प्रश्न करने लगा, जो साधारणतः दो अपरिचित प्राणियों में हुआ करते हैं। कौन हो, कहाँ से आते हो, कहाँ जाओगे? पहले वह भी इसी गांव में रहता था, पर जब गांव उजड़ गया तो समीप के एक दूसरे गांव में जाकर बस गया था। अब भी उसके खेत यहाँ थे। रात को जंगली पशु से अपने खेतों की रक्षा करने के लिए वह यहाँ आकर सोता था। कुंवर ने पूछा, तुम्हें मालूम है इस गांव में एक कुबेर सिंह ठाकुर रहते थे? किसान ने बड़ी उत्सुकता से कहा, हाँ हाँ भाई, जानता क्यों नहीं, बेचारे यहीं तो मारे गए। तुमसे भी क्या जान पहचान थी? कुंवर, हाँ, उन दिनों कभी कभी आया करता था। मैं भी राजा की सेवा में नौकर था। उनके घर में और कोई न था। किसान, अरे भाई कुछ न पूछो, बड़ी करुण katha है। उनकी स्त्री तो पहले ही मर चुकी थी, केवल लड़की बच रही थी। आह, कैसे सुशीला, कैसे सुघड़ लड़की थी। उसे देखकर आंखों में ज्योति आ जाती थी, बिल्कुल स्वर्ग की देवी जान पड़ती थी। जब कुबेर सिंह जीता था तभी कुंवर राजनाथ यहाँ भागकर आए थे और उसके यहाँ रह रहे थे। उस लड़की की कुंवर से कहीं बातचीत हो गई। जब कुंवर को शत्रुओं ने पकड़ लिया तो चंदा घर में अकेली रह गई। गांव वालों ने बहुत चाहा कि उसका विवाह हो जाए। उसके लिए वरों का तोड़ा न था भाई। ऐसा कौन था जो उसे पाकर अपने आप को धन्य न मानता? पर वह किसी से विवाह करने पर राजी ही न हुई। यह पेड़ जो तुम देख रहे हो ना, तब छोटा सा पौधा था। इसके आसपास फूलों की और कई क्यारियां थीं। इन्हीं को गोड़ने, निराने, सींचने में उसका दिन कटता था। बस यही कहती थी कि हमारे कुंवर आते होंगे। कुंवर की आंखों से आंसुओं की वर्षा होने लगी। मुसाफिर ने जरा दम लेकर कहा, दिनों दिन घुलती जाती थी। तुम्हें विश्वास ना आएगा भाई, उसने दस साल इसी तरह काट दिए। इतनी दुर्बल हो गई थी कि पहचानी न जाती थी, पर अभी भी उसे कुंवर साहब के आने की आशा बनी ही हुई थी। आखिर एक दिन इसी वृक्ष के नीचे उसकी लाश मिली। ऐसा प्रेम कौन करेगा भाई? कुंवर न जाने मरे कीजिए, कभी उन्हें इस विरहनी की याद आई भी या नहीं, पर इसने तो प्रेम को ऐसा निभाया जैसा होना चाहिए।
कुंवर को ऐसा जान पड़ा मानो हृदय फटा जा रहा है। वह कलेजा थाम कर बैठ गए। मुसाफिर के हाथ में एक सुलगता हुआ उपला था। उसने चिलम भरी और दो चार दम लगाकर बोला, उसके मरने के बाद यह घर गिर गया। गांव तो पहले ही उजाड़ हो चुका था, अब तो और भी सुनसान हो गया। दो चार आदमी यहाँ आकर बैठते थे, अब तो चिड़िया का पूत भी यहाँ नहीं आता। उसके मरने के कई महीने बाद यही चिड़िया इस पेड़ पर बोलती हुई सुनाई दी। तब से बराबर इसे यहीं बोलते हुए सुनता हूँ। रात को सभी चिड़िया सो जाती है, पर यह रात भर बोलती रहती है। पर इसका जोड़ा कभी दिखाई नहीं दिया। बस फुटैल है, दिन भर उसी झोपड़े में पड़ी रहती है, रात को पेड़ पर आकर बैठ जाती है। मगर इस समय इसके गाने में कुछ और ही बात है, नहीं तो सुनकर रोना आ जाता था। ऐसा जान पड़ता है मानो कोई कलेजों को मसोस रहा है। मैं तो कभी कभी पड़े पड़े रो दिया करता हूँ। सब लोग कहते हैं कि यह वही चंदा है, अभी कुंवर के वियोग में विलाप कर रही है। मुझे भी ऐसा ही जान पड़ता है। आज न जाने क्यों इतनी मगन है। किसान तमाकू पीकर सो गया। कुंवर कुछ देर तक खोए हुए से खड़े रहे, फिर धीरे से बोले, चंदा, क्या सचमुच तुम ही हो? मेरे पास क्यों नहीं आती? एक क्षण में चिड़िया आकर उसके हाथ पर बैठ गई। चंद्रमा के प्रकाश में कुंवर ने चिड़िया को देखा। ऐसा जान पड़ा मानो उनकी आंखें खुल गई हों, मानो आंखों के सामने से कोई आवरण हट गया हो। पक्षी के रूप में भी चंदा की मुखाकृति अंकित थी। दूसरे दिन किसान सोकर उठा तो कुंवर की लाश पड़ी हुई थी। कुंवर अब नहीं है, किंतु उनके झोपड़े की दीवारें बन गई हैं। ऊपर फूस का नया छप्पर पड़ गया है और झोपड़े के द्वार पर फूलों की कई क्यारियां लगी हैं। गांव के किसान इससे अधिक और क्या कर सकते थे। उस झोपड़े में अब पक्षियों के एक जोड़े ने अपना घोंसला बनाया है। दोनों साथ साथ दाने चारे की खोज में जाते हैं, साथ साथ आते हैं। रात को दोनों उसी वृक्ष की डाल पर बैठे दिखाई देते हैं। उनका सुरम्य संगीत रात की नीरवता में दूर दूर तक सुनाई देता है। वन के जीव जंतु या स्वर्गीय गान सुनकर मुग्ध हो जाते हैं। यह पक्षियों का जोड़ा कुंवर और चंदा का जोड़ा है, इसमें किसी को संदेह नहीं। एक बार एक व्याध ने इन पक्षियों को फंसाना चाहा था, पर गांव वालों ने उसे मारकर भगा दिया। कहानी सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, ऐसे और भी कहानियाँ सुनने के लिए आप मेरे channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि मेरे द्वारा अपलोड की हुई कोई भी कहानियाँ आपसे मिस ना हो। फिर मिलूंगी एक नई कहानी के साथ। नमस्कार।